ना लहसुन ना प्याज, फिर भी मटर पनीर बनेंगे बड़े ही खास। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बिना लहसुन और प्याज के बनने वाली मटर पनीर की ऐसी रेसिपी जो कि बिल्कुल हलवाई जैसी बनती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसकी ग्रेवी भी एकदम थिक और क्रीमी रहती है। कहीं से भी आपको नहीं लगेगा कि आप बिना लहसुन प्याज के मटर पनीर खा रहे हैं। इसकी ग्रेवी थिक करने के लिए मैंने कुछ खास मसाले और टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर किए हैं, उसे आप ज़रूर फॉलो करिएगा। पहली बार में ही आपकी सब्जी एकदम परफेक्ट बनके तैयार होगी। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिखा और स्वागत है आपका बनारसी जायका में। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, पाँच से छः हरी मिर्च ली है, एक कप फ्रोज़न मटर है, दो बड़े चम्मच यहाँ पे मलाई ली है, ये दूध पर की मलाई है, दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने खोया लिया है, इसे मावा भी बोलते हैं, एक बड़ा चम्मच मैंने पॉपी सीड लिया है जिसे खसखस बोलते हैं, पोस्ता का दाना बोलते हैं, इसे मैंने गर्म पानी में भिंगा लिया है, और दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने काजू लिया है, इसे भी मैंने थोड़ा गर्म पानी में भिंगा कर रख लिया है। साथ ही यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और इसे मैंने आधे कप पानी में थोड़ा सा चीनी और नमक डाल के बॉईल कर लिया था, जिससे कि इसकी स्किन आसानी से निकल जाए। अब इसके स्किन को निकाल देना है और इसके पानी को हमें फेंकना नहीं है, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। साथ ही यहाँ पे मैंने तीन सौ ग्राम पनीर लिया है, इसे भी मैंने क्यूब में काट लिया है। अब इस मटर पनीर को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसके लिए एक स्पेशल मसाला तैयार करेंगे। तो सबसे पहले तवे पर एक छोटा चम्मच सूखा धनिया लेंगे, आधा छोटा चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच जीरा, आठ से दस काली मिर्च, एक हरी इलायची, तीन से चार लौंग, एक सूखा लाल मिर्च। अब इसे क्या करना है, हमें एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे ही ड्राई रोस्ट करना है, जब तक इसमें से थोड़ी खुशबू ना आने लगे। जब ये ठंडे हो जाएंगे तो इसको हमें दरदरा सा पाउडर बनाना है। तो एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसे हम हल्का सा दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। अब इस पाउडर को अलग रख लेंगे और देखिए इस खसखस का पानी सारा मैंने छान लिया है। अब इसे इसी जार में लेंगे, साथ ही काजू, खोया और मलाई भी ले लेंगे और इसका हम एक फाइन पेस्ट बनाएंगे। अगर आप खसखस के दाने को सिलबट्टे पे पीस सकते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छा है, उससे पेस्ट इसका बहुत ही अच्छा तैयार होगा, क्योंकि इसे पीसने में थोड़ा टाइम लगता है। तो देखिए इस तरीके से इसका फाइन पेस्ट तैयार हो गया है और इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके से है। तो इसे भी हम अलग करके रख देंगे और इसी जार में अदरक, मिर्च और टमाटर को एक साथ लेंगे और इसका भी हम फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमारी सारी तैयारियां हो चुकी हैं, हमारे सारे बेस तैयार हो चुके हैं। सबसे पहले आप इन तैयारियों को ज़रूर कर लीजिएगा, उसके बाद ही गैस को ऑन कीजिएगा। तो अब चलिए एक पैन लेते हैं और उसमें चार बड़े चम्मच सरसों का तेल लेंगे। आप चाहे तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम पनीर ऐड करेंगे और पहले तो बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे क्योंकि पनीर बहुत ही सॉफ्ट होते हैं।
कुछ सेकंड के बाद ही आप इसे टच करें, वरना ये टूट सकते हैं। तो बस हमें इसे हल्का सुनहरा होने तक फ्राई करना है। आप चाहें तो इस प्रोसेस को स्किप भी कर सकते हैं, आप बिना फ्राई किए भी पनीर इसमें ऐड कर सकते हैं, बट फ्राई करने से क्या होता है, टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है। तो ये देखिए पनीर भी सुनहरे हो चुके हैं। अब इन्हें भी हम अलग करके निकाल लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से फ्राई हुए हैं। अब आँच हम धीमी रखेंगे और इसी बचे हुए तेल में एक चौथाई चम्मच हींग, आधा छोटा चम्मच जीरा और एक सूखा तेज़पत्ता ऐड करेंगे। और इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए और ग्रेवी में एक थिकनेस लाने के लिए एक सीक्रेट चीज़ यहाँ पर हम ऐड करेंगे, जिससे कि इसका टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही बहुत ही अच्छा आएगा। तो वो है बेसन। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच बेसन ऐड किया है। इसे बस धीमी आंच पे हमें तीस सेकंड के लिए भुनना है, बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, बहुत जल्दी ये भुन जाते हैं। बस इसमें से जब थोड़ी सौंधी सौंधी खुशबू आने लगे तभी तक हम इसे भुनेंगे। तो आँच हमारी धीमी ही रहेगी। और ये देखिए अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम टमाटर और अदरक मिर्च वाला पेस्ट ऐड करेंगे। इस सब्जी की खास बात यह है कि इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, क्योंकि हमने इसमें लहसुन और प्याज को ऐड नहीं किया है, जिसे पकाने के लिए हमें एक्स्ट्रा टाइम देना पड़े। और ये टेस्टी भी बहुत लगते हैं। और वैसे भी आजकल लहसुन प्याज इतने महंगे हो गए हैं ना कि मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर एक बार आपने इस तरह से सब्जी बना लिया ना तो आप लहसुन प्याज वाली सब्जी खाना भूल जाएंगे, क्योंकि ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी। अब इसमें कुछ बेसिक मसाले यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच garam masala लिया है, एक छोटा चम्मच सब्जी मसाला लेंगे, कोई भी सब्जी मसाला ले सकते हैं, और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। आप इसकी जगह पे सब्जी मसाले की जगह पे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, जो भी मसाले यूज़ करते हैं आप उसे यूज़ करें। अभी पितृपक्ष चल रहे थे और अभी नवरात्रि भी चल रही है, तो ऐसे कई घर हैं जहाँ पर इन दिनों लहसुन प्याज का यूज़ नहीं होता है। तो ये रेसिपी आप लोग के लिए परफेक्ट है। अब इसे थोड़ा देर भुनने के बाद इसमें हम मटर ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करने के बाद धीमी आंच पर ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे, जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। अब देखिए दो से तीन मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटाया है और इसका कलर देखिए कितना अच्छा आया है, ऑयल भी सेपरेट हो रहा है, हमारे मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं। ये देखिए अब इस स्टेज पे हमने जो क्रीम वाला पेस्ट तैयार किया था उसे ऐड करेंगे। क्रीम वाले पेस्ट से ग्रेवी में टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही अच्छा आता है। आप चाहें तो सिर्फ मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं और खोए की जगह बर्फ़ी या पेड़े का यूज़ कर सकते हैं, बस ध्यान दीजिएगा लास्ट में इसमें आप चीनी ऐड नहीं करिएगा। अब इसके बाद हमने जो मसाला तैयार किया था धनिया सौंफ वाला, उसे ऐड करेंगे, पूरा ही ऐड करेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। हलवाई लोग भी इस ट्रिक का यूज़ करते हैं। तो सारे मसाले ऐड करने के बाद इसमें थोड़ा कसूरी मेथी हाफ चम्मच के बराबर ऐड करेंगे, साथ ही थोड़ा मिठास के लिए इसमें आधा छोटा चम्मच चीनी ऐड करेंगे और सबसे इम्पॉर्टेंट एक चौथाई चम्मच काला नमक ऐड करेंगे। जी हाँ, हलवाई लोग इसे ज़रूर ऐड करते हैं, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद दो मिनट के लिए मैंने ढका है और वापस से देखिए हमारे सारे मसाले एकदम अच्छे से परफेक्ट भून चुके हैं। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। आप चाहें तो इस रेसिपी को सूखा मतलब ग्रेवी, बिना ग्रेवी के भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे पानी ऐड करना है क्योंकि मुझे दिखाना है कि बिना लहसुन प्याज के भी टेक्सचर कितना अच्छा आता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जो है कि मैंने टमाटर वाला जो पानी बचा था उसे ऐड किया है, साथ ही क्रीम वाला जो पेस्ट था उसके जार को भी धुलकर मैंने पानी रखा हुआ था उसे ऐड किया है। साथ में थोड़ा पानी अगर मुझे कम लगता है तो मैं बाद में और पानी ऐड करूँगी। तो टोटल मैंने यहाँ पर दो कप के बराबर पानी ऐड किया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करके एक उबाल आने तक हम इसे ढककर पकाएंगे और जब एक उबाल आ जाएगा तो आँच हम धीमी करके इसे ऑयल सेपरेट होने तक पकाएंगे। यहाँ पे मैं नमक डालना भूल गई थी तो बाद में मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है। आप पहले ही नमक इसमें ऐड कर लें। अब इसे धीमी आंच पर ढककर पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। और ये देखिए पाँच मिनट बाद मैंने ढक्कन हटाया है और हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। ऑयल कितना अच्छे से ऊपर अपीयर हो रहा है और इसका टेक्सचर देखिए एकदम क्रीमी हो गया है, है ना। कहीं से भी ये पतला नहीं लग रहा है कि आपने इसमें लहसुन प्याज नहीं ऐड किया है। बहुत ही थिक, रिच एंड क्रीमी इसका टेक्सचर आया है, ये देखिए। और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, है ना एकदम परफेक्ट। अभी ये जो है ठंडी होंगे तो और भी गाढ़े होंगे। तो हमारी मटर पनीर तैयार हो चुकी है। फ्लेम को ऑफ करते हैं और इसे हरा धनिया से गार्निश करते हैं और ठंडा होने के बाद इसका हम टेक्सचर देखते हैं। तो ये देखिए सब्जी थोड़ी ठंडी हो चुकी है। अब देखिए इसका टेक्सचर है ना, पहले से गाढ़ा हो गया है ना। ये देखिए आप किसी को भी खिलाएंगे ना तो कोई कहेगा ही नहीं कि बिना लहसुन प्याज के आपने इसे बनाए हैं। देखिए कितने अच्छे से कोट हो रही है। तो चलिए फटाफट इसे अब हम सर्व करते हैं। तो लीजिए बिना लहसुन प्याज वाली हमारी मटर पनीर की रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे ज़रूर बनाइएगा और इन्जॉय कीजिएगा। आप इसे रोटी, पराठा, नान, पुलाव किसी भी चीज़ के साथ खाइए, सभी के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे। आपको कहीं से भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपने बिना लहसुन प्याज का इसे खाया है। और उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.